आप सभी का सुवागत Android Tech चैनल पर और सब्सक्राइब कीजिए Android Tech चैनल को जट बटन को दबाकर और साधे साथ इस बेल आइकन को भी प्रेस्ट कर दीजिए हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए Hello and welcome friends और आप सभी के एक बार फिर साथ सुवागत Android Tech चैनल पर और friends आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा Samsung की कुछ डिवाइस ऐसी हैं जिनमें जो है नहे F40 अपडेट्स आये हैं और कुछ न्यूज है जो आप सभी को बतानी है So friends without wasting any more time let's get started Friends आप सभी के एक बार फिर से सुवागत Android Tech चैनल पर friends अब सबसे पहले में आपर गोहल राजपूत का थेंक्स के ना चाहूंगा जिनों जो हमारे Facebook पेश पेर इंफ्रमेशन शेयर कीशी तो thank you very much और friends यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो है लगबाग 24 MB का अपडेट है और इसके अंदर एक security page इंक्लूड किया हुआ है अब इतले लग जो है security page का confirmation नहीं है कि कौन सो security page इसके अंदर इंक्लूड कियागा है और अगर आप यूज करते हैं Samsung Galaxy S7 Edge तो अपने वाइल को जाकर अपडेट कर लिए जागा और friends यहाँ पर जो अपडेट है वो भी Samsung की हर एक device की users के लिए है जिसमें Samsung pass available है I think Samsung J7 Prime में भी यह जो feature है available है और काफी अच्छा feature है मुझे लगता है तो अगर आप यूज करते हैं Samsung का पास तो जाकर अपनी Galaxy application पर जाकर अपडेट कर लिए जागा काफी अच्छा feature है अगर आप यूज नहीं करता तो यूज कर लिए जागा काफी मुझे पॉस्टनली बहुत पसंद आया feature यहाँ पर यहाँ पर जोग लिए न्यूस है वह है Samsung Galaxy S8 और S8 Plus के यूज के लिए मेरे काफी सारे सब्सक्राइब काफी सारे वीवर्स ऐसे हैं जो है मेरे Facebook पे मुझे फोटो स्क्रीन शॉर्ट क्लिक करकर के जो है मुझे भेजे हैं के भाई हमें Samsung S8 और S8 Plus उनको जो है Android OYO का अफिशली FOTA के थूरू नहीं मिल पाया है यहाँ पर प्रॉब्लम क्या होती है कि कभी-कभी यह हो जाता है और sammobile.com पर भी एक article लिखा गया तक है सदनली जो है Samsung के काफ़ सारे users ऐसे हैं जो है FOTA के थूरू अपडेट नहीं मिल पा रहे हैं आपको क्या करना है आपको सिंपली जो है अपने service center पर जाना है आपने आसपास के service center पर Samsung के महाँ पर जाकर करना है कि हमें जो है अपने mobile को अपडेट कराना है वो खुद आपके mobile को अपडेट करके दे देंगे विकॉज यहां पर अभी तलग जो है जितने भी Samsung के S8 या फिर S8 Plus है सबके warranty में होगे क्योंकि अभी तलग एक साल mobile को launch हुए वे नहीं हुआ है आप जो है अपने simply मासे जाकर करके अपडेट करा सकते हैं अगर आप घर पर ट्राय करते हैं अपडेट करना आपको कफी जादा हाट पड़ेगा और हो सकता है आपको माल का कैनॉक स्ट्रिप हो जाए आप ट्राय कर सकते हैं अदरवाइस मैं रिकमेंट नहीं करूँगा क्योंकि मेरे एक यूजर थे जो जैसे वन मेक्स यूज़ करते थे और उनका डिवाइस जो है ब्रिक हो गया और उनको नहीं पता कि वो किस तरीके से रिपैर होगा तो मैं बिल्कुल एक कमेंट नहीं करूँगा आप खुदी अपने वाइल को फिलेश करें यहाँ पर मेरे एक सब्सक्राइबर है जिनका नाम जैसी है और वो मेरे से क्वेशन पूछे दे के भाई अपनी वीडियो में जरूर बताएगा कि सैमसिंग की जो एस और नोट एट जो है इनको काफे बड़े बड़े अपडेट और काफे जादा एफोटी अपडेट्स मि ऐ works आध की सैमसिंग की जो एक सखेस देखनी को मिलता है जबकि सैमसंग की जो फलेक्षिप शरीज्या आपकर आपको जो है मादली से क्षोटी पश देखने को मिल जाता है और फ्रेंस यहाँ पर मैए थोगा सा डिसलपोइंट हुए बिकोजज यहाँ यहां पर सैमसिंग क यानि कि जो midrange device है और flagship device है सबी device का एक सा user interface है अगर flagship device का थोड़ा different user interface होता है और Samsung की जो midrange device उसका लग user interface होता है तो यहाँ पर flagship device जो purchase करते हैं तो उनको एक बेनेफिट मिल जाएगा और इसके वज़े से हो सकता है Samsung की जो flagship series है उसकी sell पे जादा बहतर हो जाए मुझे ऐसा लगता है बाकिया आप इस बात से कितना एगरी करते हैं मुझे बताएए जीचे कमेंट सेक्शन में तो फ्रेज्स आज की वीडियो पर नहीं